तो किन्नौर का हम लोग जो मैक्सिमम है वो हम लोग ऑलरेडी जो है ज्योग्राफी वाले चैप्टर में कवर कर चुके हैं, जैसे रिवर्स होगी, पासेस होगी, ज्यादातर किन्नौर में ना ज्योग्राफिकल ही इंपॉर्टेंट है और कल्चरल, जैसे हमने डांसेस किए थे, यहाँ की कोई ड्रेस है, यही है। जो आपका हिस्ट्री वाला चैप्टर है वो सिर्फ आपका एक पेज का है, इसका ज्यादा नहीं है। तो यहाँ पे अगर आपको तीन चार पेजेस का ये चैप्टर है दिखेगा तो उसमें आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, मैक्सिमम वही है। तो सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि किन्नौर में लैंग्वेजेस कौन कौन सी बोली जाती है। तो किन्नौर में हमस्काद, संगनौर, जांगिया, किन्नौरी और सुमेचू, ये लैंग्वेजेस के नाम है। कभी-कभी क्वेश्चन सीधे सीधे पूछेंगे हमस्काद, संगनौर, जनगिया क्या चीज है, तो ये लैंग्वेजेस है जो आपके किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में बोली, बोली जाती है, ठीक है। तो ये याद रखना, सबसे पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट तो ये है। दूसरा, हमने ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि किन्नौर को अलग किया गया था महासू डिस्ट्रिक्ट थे से। जब हमारी हिमाचल बना तो वहां पे उस टाइम पे महासू एक बड़ी डिस्ट्रिक्ट थी, तो फर्स्ट मई 1960 को महासू डिस्ट्रिक्ट से क्या किया गया, किन्नौर को कार्व आउट करके नया तहसील बनाया गया किन्नौर, ठीक है। तो जो उसको जो पहले बोलते थे चीनी तहसील बोलते थे किन्नौर को, मतलब किन्नौर का पहले नाम चीनी तहसील हुआ करता था, बट अब इसको सेपरेट करके फर्स्ट मई 1960 को आपको किन्नौर डिस्ट्रिक्ट का नाम दे दिया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट यही है कि जो आपका किन्नौर है वो इंटरनेशनल बॉर्डर बनाता है किसके साथ, तिब्बत के साथ, और वो जो जिसके साथ बॉर्डर बनाता है वहां पे जो रेंज है वो जास्कर रेंज, मतलब जास्कर जो है वो आपके किन्नौर और तिब्बत का जो है वो इंटरनेशनल बॉर्डर बनाता है। कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट किन्नौर के साथ बॉर्डर शेयर करती है? डिस्ट्रिक्ट्स, हाँ, लाहौल एंड स्पीति, शिमला एंड कुल्लू। हम्म, कुल्लू, लाहौल स्पीति एंड शिमला आपका बॉर्डर शेयर करती है, plus state Uttarakhand, plus international border Tibet, ठीक है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि इंटरनेशनल बॉर्डर जो होता है वो शुरू कहाँ से होता है, परेचू। और हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, अ, पासेस, हमने पढ़े ना कि किन्नौर के पासेस गढ़वाल के साथ, और यहाँ पे और है कि इंटरनेशनल बॉर्डर जो है वो परेचू से शुरू होता है, और यहाँ पे जो पासेस है मतलब आपके तिब्बत वाले जो बॉर्डर शेयर करता है उस साइड जो पासेस है वो है शिपकिला, रेंसो, शिमडांग और गुमरांग, ठीक है। अब आपको ये याद होना चाहिए कि हम किन्नौर में जो पासेस पढ़ चुके हैं किन्नौर डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड, वो हमने गढ़वाल से रिलेटेड पढ़े थे। तो अगर मैंने बोला कि आपका किन्नौर है नीचे ये उत्तराखंड के साथ बॉर्डर शेयर करता है, तो वो सारे पासेस हमने गढ़वाल वाले पढ़े थे। अब ये किन्नौर क्योंकि तिब्बत के साथ भी बॉर्डर शेयर करता है, तो इस साइड कौन कौन से पासेस है आपके, वो ये नाम दे रखे हैं, रेंसो पास, शिपकिला, शिमडांग और गुमरांग पास। तो याद रखना ये जो है आपके इंटरनेशनल बॉर्डर पे जो पासेस है वो है। Two highest peak of Kinnaur, ये ऑलरेडी एक बारी पेपर में क्वेश्चन आ रखा है कि हाईएस्ट पीक ऑफ किन्नौर की कौन कौन सी है, लियो पारगिल और पारसला।
लियो पारगिल, कई जगह इस पे कई जगह पे इसको रियो पारगल भी लिखा हुआ है, रियो आर ई ओ। तो लियो फारगिल और पारसला जो है वो आपकी किन्नौर की हाईएस्ट पीक है, ठीक है, ये याद रखना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अब हम रेंजेस देखेंगे जो आपकी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। जांस्कर रेंज हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि जांस्कर जो है वो किन्नौर का बॉर्डर बनाता है, इंटरनेशनल बॉर्डर बनाता है किन्नौर और तिब्बत के बीच में। इंपॉर्टेंट ये है कि किन्नर कैलाश और Raldang lies in the great Himalayas. हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि जो जांस्कर है वो ग्रेट हिमालयाज का ही पार्ट है, ठीक है। मैम आपने वो क्लास नहीं लगाई थी, हाँ तो वो देख लेना, तो वहां से आपको समझ आएगा। बट मेरे अकॉर्डिंग ना अगर आप डिस्ट्रिक्ट्स की सारी क्लासेस लगा रहे हो तो आपको यहाँ से भी समझ आ जाएगा इजीली, इसके बाद ही चाहे वो पढ़ लेना, ठीक है। सारी डिस्ट्रिक्ट जब आपकी कवर हो जाएगी then आप उस क्लास को अटेम्प्ट कर लेना, तब आपके लिए ज्यादा इजी रहेगा। दोनों साइड वेज देख सकते हैं हम इस क्लास को। यहाँ पे जो ग्रेटर हिमालय है जांस्कर रेंज उसी का पार्ट है। तो यहाँ पे बोला जाता है कि किन्नौर में जो किन्नर कैलाश है और रालदांग पीक है वो सबसे ज्यादा हाईएस्ट पीक्स है आपकी कहाँ पे, किन्नौर में, लेकिन किस पे, ग्रेटर हिमालयाज का पार्ट है। ये क्वेश्चन पेपर में आता है कि ये ग्रेटर हिमालयाज की पार्ट है, इनर हिमालयाज का है, मतलब पीक्स के नाम। तो किन्नर कैलाश जो है वो किन्नौर में है, तो किन्नर कैलाश जो है वो आपके ग्रेटर हिमालयाज में लाई करता है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो मैंने ऊपर पढ़ाया कि जो किन्नौर की हाईएस्ट पीक है लियो पारगल, ये बुक्स में दे रखी है कि ये जो है जब इस पे सन की लाइट्स पड़ती है तो ये जो है ना चमकती है, इसमें मार्बल की अपीयरेंस आती है। तो the cream clear coloured granite and quartz give Leo Pargal the appearance of marble. मतलब इसकी जो स्ट्रक्चर है, मतलब रॉक्स है, वो थोड़ी ग्रेनाइट की बनी हुई है, तो मतलब वो ऐसा पत्थर है जब उस पर सन की किरणें पड़ती है तो वो ऐसा अपीयर होता है कि वो मार्बल है। तो ये पेपर में क्वेश्चन आ रखा है कि कौन सी वो ऐसी पीक है जिसकी अपीयरेंस जो होती है वो मार्बल की तरह आती है, तो लियो फारगल, और ये जो है जांस्कर रेंज में लाई करती है। इंपॉर्टेंट है किन्नौर की हाईएस्ट पीक लियो फारगल पारसला, ठीक है। किन्नर कैलाश को, किन्नर कैलाश को रालदंग पीक भी बोलते हैं, तो ये भी आपके जांस्कर रेंजेस में है। इतना ही था रेंजेस का पार्ट। अब देख लेते हैं इंपॉर्टेंट वैलीज। किन्नौर में कौन कौन सी रिवर्स हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं रिवर सेक्शन में, ठीक है। सतलुज एंड स्पीति पढ़ी थी हमने जो ज्वाइन करती है आपके स्पीति से, ठीक है। और हम इनकी ट्रिब्यूटरीज, एक हमने बास्पा वैली भी पढ़ी थी, तो बास्पा वैली में बास्पा नदी होती है जो आपकी सतलुज को ज्वाइन करती है, ठीक है। तो ये तीनों ही इंपॉर्टेंट रिवर्स। तो अब हम ये देखेंगे वैलीज वाले सेक्शन में। तो Sutlej valley is the largest of the district, सबसे ज्यादा जो बड़ी वैली है डिस्ट्रिक्ट की वो आपकी सतलुज है। यहाँ पे क्लिफ्स देख रखे हैं, क्लिफ्स होती है सीधी चट्टाने। वैसे भी किन्नौर अगर आपने कहीं भी विजिट किया हो तो वहां पे हमेशा सीधी सीधी चट्टाने दिखती है आपको। सड़कें भी जो है वो पत्थर की सीधी चट्टानों के बीच से कार्व आउट की है। तो यहाँ पे ये लिख रखा है कि तरांडा वांगटू एंड रोगी, ये तीनों नाम लिख रखे हैं और ये लिख रखा है कि ये क्लिफ्स है किन्नौर में। तो ये क्वेश्चन सीधे आ सकता है कि तरांडा, वांगटू और रोगी क्या है, these are cliffs जो हमारे को सतलुज वैली के किनारे मिलेगी। ठीक है, किन्नौर जो है वो रिवर साथ में चलती है और साथ में आपके पहाड़ी में से कार्व आउट करके रोड्स निकाले हैं, तो उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे लिख रखा है कि तरांडा, वांगटू एंड रोगी जो है वो एक क्लिफ्स है, ठीक है, सीधी चट्टाने सतलुज वैली। दूसरी है हैंगरंग वैली। हैंगरंग वैली वो जगह है जहां पे आपके स्पीति जो है वो जोड़ती है किसको, सतलुज को। हमने पढ़ा था कि स्पीति जो है वो आपके लाहौल एंड स्पीति से ट्रैवल करके आपके किन्नौर में एंटर करती है और सतलुज को कहाँ मिलती है, खाब। ठीक है, तो द हैंगरंग और स्पीति वैली, स्पीति वैली को ही हैंगरंग वैली बोलते हैं यहाँ पे। तो हैंगरंग और Spiti valley is drained by river Spiti और Lee. This valley joins Sutlej valley near Khap. Important point है, याद रखना कि स्पीति वैली को हैंगरंग वैली भी बोलते हैं। एक और है यहाँ पे रोपा, रोपा भी हमने पढ़ लिया था, ये भी ट्रिब्यूटरी है आपकी, अ, सतलुज की। तो रोपा वैली भी एक वहां पे वैली है, उसको बोलते हैं सुनम वैली। इंपॉर्टेंट है ये याद रखना, ये बुक्स में नहीं दे रखा है, मुझे ये फैक्ट मिला था कि कौन सी वैली को सुनम वैली बोलते हैं, रोपा वैली। शियासो, सुनम और रोपा, ये तीनों रोपा वैली के नाम है। और ऑब्वियसली अगर रोपा वैली है तो ये इसको रोपा रिवर जो है वो ड्रेन करती है। तो रोपा, शियासो और सुनम वैली जो है वो आपके जो है रोपा वैली को ड्रेन करती है। ठीक है, तो नेक्स्ट है बास्पा और सांगला वैली। ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि बास्पा वैली को सांगला वैली भी बोलते हैं। तो ये सांगला वैली जो है इसको कौन सी नदी ड्रेन करती है, बास्पा रिवर। अगेन आपकी ये सतलुज की ट्रिब्यूटरी है। यहाँ पे सांगला विलेज है, कि सांगला विलेज जो है इसको बोला जाता है कि most romantic and beautiful village of Kinnaur. I think ये क्वेश्चन पेपर में आ रखा है सीधे सीधे कि, uh, which, uh, which valley is known as most romantic and called as, uh, most romantic and beautiful valley of Kinnaur. और एक और पॉइंट है कि यहाँ पे Kamru, historic village of Kamru is situated on this valley. Kamru जो था पहले, अगर हम पढ़ेंगे अभी शिमला में हम बुशहर पढ़ेंगे, तो बुशहर जो थी उसकी हिस्टोरिक कैपिटल हुआ करती थी बुशहर की। और अगर आपको थोड़ा सा ध्यान हो तो मैं करवा चुकी हूँ कि रामपुर बुशहर और किन्नौर वाला पार्ट था, ये महासू वाले एरिया में ही आता था पहले। ठीक है, तो उस अकॉर्डिंग जो है हिस्टोरिक विलेज जो कामरू है वो कौन सी वैली में लाई करती है, सांगला। ये पेपर में क्वेश्चन आ रखा है और मैंने एम ओ एन ई भी लिख रखा है नीचे, ये भी मैंने कराया था। ठीक है, इसको मोन भी बोलते हैं सांगला कामरू को। ठीक है, एम ओ एन ई, ये पेपर में क्वेश्चन आ भी रखा है। Historic village of Kamru is situated in Sangla valley. ठीक है, next Baspa valley is connected with Garhwal by several passes passes. हमने ऑलरेडी पढ़ लिया कि किन्नौर जो है वो गढ़वाल के साथ बॉर्डर बनाता है। और ये कौन कौन से पासेस थे अगर याद हो, बुरुआ पास, लमखागा पास, बोरसा पास, किमले पास, ये हम कर चुके हैं।
ठीक है, हाँ तो ब-, बासपा के, अ, बास, बसपा वैली लिख रखा है, इसका मतलब किन्नौर के पास जो गढ़वाल के साथ है। तो ये हमने कर ली है ट्रिक्स के अकॉर्डिंग। एक बार ये ट्रिक जो है यहाँ पे भी लिख लेना ताकि आपको इजी रहेगा याद करने के लिए, मैं करवा नहीं रही हूँ दोबारा से। Shinka Kimle Borsa led to Harki Dun valley. Harki Dun valley जो है ये उत्तराखंड को ही बोलते हैं, उत्तराखंड के गढ़वाल एरिया को ही बोलते हैं। अब मेरे ख्याल से जो मैंने ट्रिक कराई थी उसमें किमले नहीं था, ठीक है। चार लामा, अ, अ, किन्नौर के गांव में गए और उन्हें बुरा लगा, है ना। बोरसा पास था और, अ, क्योंकि जो था वो रूपिन जो था वो शिनचैन देखने लग गया था और उनकी खातिरदारी, ये जो ट्रिक थी इसमें किमले नहीं आया था कहीं, तो ये आपके लिए नया है, आपने वहां पे भी एड ऑन कर लेना है नोट्स में डाल के ना किमले, कि किमले भी पास है जो आपके जो है किन्नौर को हर की दून, हर की दून याद रखना उत्तराखंड में है गढ़वाल, और क्यारा दा दून आपके सिरमौर में है, ठीक है, डोंट गेट कंफ्यूज्ड। हाँ, हर की दून वैली कभी कभी कंफ्यूज करने के लिए ना कियारा दा दून भी लिख सकते हैं वो, क्योंकि उत्तराखंड जो है सिरमौर के साथ तो बॉर्डर टच करता ही है, ठीक है, किन्नौर वाला एरिया, तो ये कंफ्यूजिंग करने के लिए वैलीज के नाम, क्योंकि दून वैलीज है ये, तो ऐसे क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट है थिडोंग वैली, ये पेपर में क्वेश्चन सीधे सीधे पूछा था। देखो वहां पे क्वेश्चन सीधे था, which is the most rugged valley of Kinnaur. आज के डेट में अगर देखा जाए तो रग्ड का, रगड, रग्ड का मतलब क्या होता है, उबड़ खाबड़। तो यार ये वैलीज तो उबड़ खाबड़ वैलीज तो कहीं भी हो सकती है। तो उस टाइम पे ये क्वेश्चन देख के बहुत सारे बच्चों को लगा कि यार ये क्या क्वेश्चन हुआ, बट अगेन मैंने यही बोला कि वो बुक से स्टेटमेंट उठा के डाल देते हैं, उनको प्रैक्टिकल कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनको सिर्फ डाटा चाहिए, उठाया और पेपर में डाला। तो क्वेश्चन सीधा सीधा था, which is the most rugged glen of valley of Kullu, या मेरे अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन था कि the Thidong valley is the most rugged glen of Kinnaur. Incorrect correct में आया था, बट ये क्वेश्चन आ रखा है। तो सबसे उबड़ खाबड़ जो वैली है आपकी किन्नौर की, वो थिडोंग वैली को माना जाता है और इसको सीन ऑफ सेवेज ग्रेडियर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, सीन ऑफ सेवेज ग्रेडियर। याद रखना, जो भी पासेस या वैलीज हम पढ़ रहे हैं, अगर किसी का कोई नाम दे रखा है ना पर्टिकुलर, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये भी पेपर में आ रखा है कि कौन सी जो वैली है उसको सीन ऑफ सेवेज ग्रैंडियर बोलते हैं और कौन सी वैली जो मोस्ट रग्ड ग्लैन है, तो थिडोंग वैली। एक और फैक्ट है किन्नौर से रिलेटेड कि यहाँ पे एक भाभा विलेज है, ठीक है, वुडन विलेज है यहाँ पे, ये स्मॉल विलेज है, small wooden valley of Bhaba, ठीक है। ये जो वैली भाभा वैली है ये भाभा नदी के किनारे है, ठीक है। तो ये जो वैली है ये लार्जेस्ट विलेज है आपकी डिस्ट्रिक्ट की। तो which is the largest village of district Kinnaur, Bhabha. Very important. ये क्वेश्चन कंफ्यूजिंग मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था एक बारी कि लार्जेस्ट, हाईएस्ट, लॉन्गेस्ट ऐसे वैल्यूज पूछ लेते हैं।
तो ये जो आगे लग रखे हैं ये याद रखने की लार्जेस्ट है, लॉन्गेस्ट है या हाईएस्ट है। क्यों? क्योंकि लार्जेस्ट विलेज जो है वो आपकी Kinnaur डिस्ट्रिक्ट की भाभा है और हाईएस्ट जो है वो है छितकुल। ठीक है, छितकुल को जो है वो आपका लास्ट विलेज भी बोलते हैं हिंदुस्तान ओल्ड टिब, हिंदुस्तान तिब्बत ट्रेड रूट पे। तो इंपॉर्टेंट है कि लार्जेस्ट विलेज जो है वो आपकी भाभा है और छितकुल जो है वो लास्ट और highest valley in the Baspa valley. पर फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि बसपा वैली का जो हाईएस्ट वैली है वो क्या है? छितकुल। ठीक है, बसपा वैली की जो हाईएस्ट वैली है वो छितकुल और ये right banks of Baspa situated है। ठीक है, बस हाँ छितकुल विलेज भी है, वैली भी बोलते हैं क्योंकि वो नदियों के किनारे जो जिस एरिया में है वो वैली कहलाई। ठीक है, तो छितकुल से रिलेटेड ये फैक्ट है, ये हाईएस्ट है, लास्ट विलेज भी बोलते हैं इसको। ठीक है, तो यहाँ पे ये भी याद रखना, लास्ट वैली भी हुई, हाईएस्ट वैली भी हुई और लास्ट विलेज भी हुई आपकी, जिसपे जो है old Hindustan Tibet trade route पे जहाँ पे ये एंड कर जाती है। इंपॉर्टेंट है ये पूरा जो हमने पढ़ा अभी ये बसपा वैली के अंदर है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कि छितकुल को जाते कैसे, देखो छितकुल जो है हिमाचल में किन्नौर में ही है, ठीक है, मतलब किन्नौर में पड़ता है, लेकिन इसका जो एरिया है वो मतलब बहुत ही ऐसे मतलब डिफिकल्टी से पासेस के थ्रू जाना पड़ता है। तो जो हमारे किन्नौर के मेन लैंड को जो छितकुल वैली से कनेक्ट करता है उसको बोलते हैं छारंग पास। पास का नाम है छारंग पास। ठीक है, तो कभी छितकुल जाओगे तो आप जिस जगह से क्रॉस करोगे छितकुल के लिए तो वहां पे छारंग पास आता है। तो मतलब ये इन बिटवीन किन्नौर है। हमने ऑलरेडी ऐसे पैसेज कर रखे हैं जो इन बिटवीन the districts भी है और किसी और अब डिस्ट्रिक्ट के साथ बाउंड्री भी बना रहे हैं। तो छारंग जो है वो बीच में ही है किन्नौर के, जो आपके मेन किन्नौर एरिया को छितकुल के साथ कनेक्ट करता है। इंपॉर्टेंट नेक्स्ट पॉइंट, पू, पी ओ ओ, कई जगह पे इसको पी यू एच भी लिख रखा है। तो ये हाँ, ये मतलब ये तीन चार नाम दे रखे हैं अलग अलग जगह पे। ये जो है सबसे छोटा टाउन है किन्नौर का, ये क्वेश्चन पेपर में आ रखा है। ठीक है कि Puh is the small town in Kinnaur district और इसको जो है सपूवा भी कहते हैं, S P U W A. ये क्वेश्चन आया था पेपर में सीधा सीधा, करेक्ट इनकरेक्ट में आ रहे हैं, करेक्ट इनकरेक्ट में ही आ रखा था, तीन चार पॉइंट्स दे रखे थे Kinnaur डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड ही, तो वहां पे सीधे सीधे क्वेश्चन आया था। ये जो है ये एप्पल ऑर्चर्ड्स के लिए फेमस है, विनयार्ड्स के लिए फेमस है, आलमंड ट्रीज के लिए फेमस है। ठीक है, ये ट्रेडिंग सेंटर हुआ करता था और अभी भी है क्योंकि स्मॉल टाउन है तो ट्रेडिंग जो होती है किन्नौर में, मार्केट्स वगैरह जो है वो पुहू में है। ठीक है, सपूवा यहाँ का नेम है। Very important point already paper में आ चुका है। किन्नौर में तीन रेंजेस है, ठीक है, तीनों की तीनों रेंजेस हमारे को किन्नौर में मिलती है। Zanskar mountains in the east, North west to south east direction stretches greater Himalayas. इधर आपके जांस्कर है, इधर आपको ग्रेटर हिमालयाज मिलेंगे। और आपके धौलाधार भी बोलते हैं कि, अ, धौलाधार की जो क्रेस्ट है, मतलब धौलाधार रेंजेस तो आपकी किन्नौर में नहीं बोली जाती, वो बोली जाती है कि रामपुर बुशहर के पास से आपकी मंडी को होती जाती है, लेकिन बोलते हैं कि स्टार्टिंग जो है, कहीं क्रेस्ट की स्टार्टिंग है वो साउदर्न डिस्ट्रिक्ट जो है किन्नौर की साउदर्न एरिया से मानी जाती है। अब ध्यान से देखना ये तीनों पॉइंट्स, मेरे अकॉर्डिंग अब जो है पेपर में ये तीनों पॉइंट्स आएँगे। तो कभी-कभी क्वेश्चंस की सेंस भी नहीं बन रही होती, क्योंकि यार माउंटेन रेंजेस है, ठीक है, डायरेक्शन जो है वो जरूरी नहीं है कि बिल्कुल वैसे ही है। कभी-कभी डायरेक्शंस आप सभी को पता है कि ज्योग्राफिकल फीचर्स की वजह से लैंडस्लाइड होती है, दिक्कतें आती है, तो जिसकी वजह से कुछ कुछ ना चीजों में माउंटेन रेंजेस में चेंजेस आ चुके होते हैं, बट जो लिख रखा है वो लिख रखा है और बुक में जो है वही पेपर में आएगा। तो यहाँ पे जो किन्नौर की थ्री रेंजेस बोली है, ये एग्जैक्टली लाइन रट लो कि जास्कर माउंटेन्स ईस्ट में है और नॉर्थ वेस्ट से साउथ डायरेक्शन की तरफ, साउथ ईस्ट डायरेक्शन की तरफ जो है ग्रेट हिमालय स्ट्रेच करता है और Dhauladhar crest touches southern district, ठीक है। Mainly Dhauladhar lies between Kullu, Mandi, Kangra and Chamba, ये पढ़ा था हमने। बट यहाँ पे बोल रखा है कि धौलाधार की जो क्रेस्ट है वो किन्नौर की साउदर्न डिस्ट्रिक्ट को, मतलब किन्नौर को थोड़ा सा टच करती है। तो हाँ, हाँ, तो अगर आपको स्टेटमेंट आती है तो वहाँ पे ये पॉइंट याद रखना और उसके बेसिस पे आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेना, क्योंकि मुझे याद है कि आपके, अ, क्लर्क के पेपर में क्वेश्चन आया हुआ था, तो उसमें Mandi, Kullu and one more district दे रखी थी, तो उसके अकॉर्डिंग वो जब हम कर रहे थे, क्योंकि हमने ये नहीं पढ़ा था, उसमें ऑल ऑफ द अबव था आंसर, ठीक है। अब दो तो मिल रही थी, तीसरी नहीं मिल रही थी, बट तीसरी के अकॉर्डिंग हम एक को टिक नहीं कर सकते थे उसमें, क्योंकि एक ही पूछ रखा था और चौथे ऑप्शन में ऑल ऑफ दीज था, तो या तो ऑल ऑफ दीज करना पड़ता या तो एक करना पड़ता, पर दो ऑप्शंस करेक्ट थे तो वो तीसरा ऑटोमेटिकली करेक्ट हो रहा था। तो वहाँ से मुझे समझ आया है कि मतलब ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे तो वो आपके लिए न्यू फैक्ट भी हो जाएगा। कभी-कभी आप जब क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट करते हो ना, तो मेक श्योर जो आप घर आके उसको चेक करो, आपको कई कई बारी ना क्वेश्चन पेपर में ही नई नई चीजें मिल जाती जो बुक्स में भी नहीं दी होती। मैंने बहुत सारी चीजें नोटिस की है जो बुक्स में नहीं है, पर क्वेश्चन पेपर से नई नई चीजें हमारे को मिल गई है। तो हमेशा याद रखना, पेपर अटेम्प्ट करके आओगे उसको आंसर की से टैली करना। पहले मैं नहीं करती थी, इसीलिए मैं बता रही हूँ कि ये जरूरी है, क्योंकि क्वेश्चंस रिपीट होते हैं और कभी भी क्योंकि स्टैटिक पोर्शन है, कहीं से भी डाल देते हैं वो लोग, तो अगेन अगर उनको स्टैटिक पोर्शन में से डालना है तो वो थोड़ा सा इधर उधर स्टेटमेंट चेंज करके डालते हैं। Next important question, when A H Franke, When A.H. Franke arrived in Puh, it was the first village where he found that the language was entirely Tibetan. ये क्वेश्चन भी पेपर में आया हुआ है, ठीक है, कि ए एच फ्रैंकी जो है कोई ट्रैवलर होंगे, ये जब आपके आ, यहाँ पे आए, ठीक है, पूह वैली में आए, पूह विलेज में आए, स्मॉल टाउन, विलेज नहीं सॉरी टाउन में आए, तो इन्होंने देखा यहाँ के लोग जो है वो पूरे के पूरे जो है तिब्बतन बोलते हैं। तो किन्नौर में कुछ ऐसे एरिया भी है जहाँ पे जो है किन्नौरी जो हमने पढ़ लिया, हमस्काद, तो ये सारी जो है कुछ कुछ तिब्बतन लैंग्वेज भी है। तो इसने बोला कि पूह में पूरी की पूरी पूह में जो है एंटायर विलेज में जो है वो तिब्बतियन बोली जाती है पूरे अच्छे तरीके से, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये स्टेटमेंट पेपर में आ रखी है। रिवर्स ऑफ किन्नौर, सतलुज, सतलुज का हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, किस किस नाम से बोलते हैं, वैदिक में उसको सतुदरी बोलते हैं, संस्कृत में उसको शताद्रु बोलते हैं, ग्रीक वालों ने इसको जर, अ, जेजराडस और हेजिड्रस बोल रखा है, और तिब्बत में इसको जुंगटी और मुक्संग बोलते हैं। ये चारों की चारों स्टेटमेंट्स रट लेना। जुंगटी और मुक्सुंग जो है तिब्बत में आपके सतलुज को बोला जाता है। ट्रिब्यूटरीज है, स्पीति भी हमने पढ़ लिया। अब स्पीति की जो इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है आपकी जो किन्नौर में है वो जुपकिया, थथांग, सेरिंग, रुतकी और सुठू। देखो ऐसे तो आप लोगों को ये मुश्किल होगा, बट अगर आप बार बार एक ही पेज रिपीट पे पढ़ते रहोगे ना, आप दस बार ही रिवाइज करोगे तो दिमाग में ना इमेज क्लिक हो जाती है कि हमने कहीं सतलुज लिखा था, उसके नीचे हमने स्पीति की कुछ नदियां लिखी थी, क्योंकि थोड़े बहुत ये नाम जो है ना लगते हैं मैचिंग, बुद्धिस्ट नेम थोड़े से ऐसे तिब्बतियन नेम लगते हैं, जुबकिया, थथांग, सेरिंग, रुतकी, ठीक है। तो कुछ कुछ चीजें हैं कंसेप्चुअल बेस्ड और कुछ कुछ चीजें स्मार्टनेस से सॉल्व करने की ट्राई करना। तो यहाँ पे स्पीति की ये है, रोपा हम पढ़ चुके हैं, रोपा जो है सतलुज की ट्रिब्यूटरी है, बोल रहे हैं मिलती कहाँ है, शियासु, कहाँ मिलती है, शियासु। Ropa merges with Sutlej near Shiasu. और हमने पढ़ा भी रोपा की वैली को और क-, किससे बोलते हैं, सोनम वैली और शियांसु पढ़ा था वहां पे, वैसे ही कुछ नाम था, तो ये उसी से एफिलिएटेड है कि जहां पे जो है रोपा जो है सतलुज को ज्वाइन करती है उसको शियासु जगह बोलते हैं। पेजुर और Taiti is one of the largest feeder of the Sutlej. Sutlej की जो लार्जेस्ट फीडर है, जिस नदियों को सबसे ज्यादा पानी मिलता है, वो है पेजुर और तैती। Very important question. Yula is tributary of Sutlej. एक और सतलुज की ट्रिब्यूटरी आ गई यूला। I am sure कि मैंने सतलुज जब रिवर कराई थी वहां पे ये नहीं कराया है नाम। हाँ तो सतलुज की हाँ फीडर बोलते हैं, लार्जेस्ट फीडर। हाँ पेजूर, तैती, यूला। पेजूर और तैती, तैती मैंने शायद से लिखवा रखा है, मेरे को पता है, याद है तैती जो लिखवाया है, लेकिन पेजूर और पेजूर का मैं श्योर नहीं हूँ, बट यूला मैं लिखवा चुकी हूँ। तो आप एक बार रिवर्स वाले सेक्शन में सतलुज देख लेना और जो जो नहीं है वहां पे लिखा हुआ उसको एड ऑन कर लेना।
क्या नेचुरल वेजिटेशन, Kinnaur में जो है थ्री टाइप्स की नेचुरल वेजिटेशन मिलती है। नेचुरल वेजिटेशन जो है आपके क्लाइमेट कंडीशंस पे डिपेंड करती है और सॉइल की कंडीशंस पे डिपेंड करती है, ठीक है। कहीं की जो वेजिटेशन है वो ऑब्वियस सी बात है सॉइल और क्लाइमेट कंडीशंस पे डिपेंड करेगी। तो यहाँ पे हमारे को अलग-अलग जोन्स की जो है सॉइल या अलग-अलग जोन का क्लाइमेटिक टेम्परेचर मिलता है, जिसकी वजह से यहाँ पे काफी वेराइटी है नेचुरल वेजिटेशन की। तो वेट जोन फॉरेस्ट, जहां जिस एरिया में तो सबसे ज्यादा बारिश होती है, ठीक है, तो वो माना जाता है लेफ्ट साइड ऑफ सतलुज। तो सतलुज की जो लेफ्ट साइड है इसको वेट जोन फॉरेस्ट माना जाता है, ठीक है। यहाँ पे कैल, स्प्रूस और फिर ट्रीज होते हैं, ठीक है। मतलब अब, अब, अब कहीं पे बारिश हो रही है तो ऑब्वियस सी बात है वहां पे ट्रीज होंगे। तो यहाँ पे माना जाता है कि सतलुज की जो लेफ्ट साइड है वहां पे क्या है आपके कैल, स्प्रूस और फिर के ट्रीज है। सेकंड जोन जो यहाँ माना जाता है, माना जाता है ड्राई जोन फॉरेस्ट, वो कहाँ पे है? निच्छर और चीनी। निच्छर और चीनी। अभी क्लास एंड हो, क्लास एंड होने के बाद आप लोग क्या करेंगे, इसको पढ़ लेना कि निच्छर एंड चीनी जो है वो क्या है आपके, आ, जो, आ, इस एरिया में जो है वो ड्राई जोन फॉरेस्ट रहते हैं। और न्यूजा पाइन जो है वो यहाँ पे प्रोड्यूस किया जाता है। न्यूजा पाइन जो है आपके, न्यूजा पाइन जो है वो आपके ड्राई जोन फॉरेस्ट की वेजिटेशन है, वेरी इंपॉर्टेंट, तो इसको भी याद रखना। ओके, तो Kinnaur जो है वो रिच है मिनरल्स में, फ्लेस्पर वीन वांगटू में मिलते हैं, कॉपर वीन रोपा, माइका जो है तागलिंग खड में मिलता है और जिप्सम में जो है वो शैलखर चांगो मिलता है। तो ये आपका ज्योग्राफिकल फीचर्स से हम आज इतना ही पढ़ेंगे। कल हम जो है आपका जो हिस्ट्री वाला चैप्टर है, मतलब हिस्ट्री वाला पार्ट है Kinnaur का, वो करेंगे। तो इसको प्लीज आप रिवर्स वाले पोर्शन से कनेक्ट करके पढ़ लेना।